हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज आपके साथ मैं और एक बहुत ही खूबसूरत लॉन्ग mangalsutra design लेके आई हूँ। दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। आप इस मंगलसूत्र को घर पर आसानी से बना सकते हो। तो यहाँ पर हमें मंगलसूत्र बनाने के लिए लेना है ब्लैक मोती, यहाँ पर हमें लेना है पीले वाले मोती। यहाँ पर ब्लैक और पीले एक ही साइज़ के मोती लेना है। यहाँ पर हमें बड़े वाले इस तरह के गोल्ड मोती लेना है। यहाँ पर छोटे वाले इस तरह के गोल्ड मोती लेना है। पहले यहाँ पर हमें धागा लेना है। धागे को इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ पर हमें डबल लेयर धागा लेना है। यहाँ पर आपको जितना लॉन्ग मंगलसूत्र चाहिए आप यहाँ पर उतना धागा ले सकते हो। यहाँ पर मैंने धागे को फोल्ड करते हुए इस तरह से धागा लिया है। यहाँ पर मैंने कट लगाकर इतना धागा लिया है। ये देखिए, यहाँ पर धागा थोड़ा ज़्यादा ही लेना है हमें। यहाँ पर आगे की ओर धागे को अलग-अलग कर लेना है। दोनों धागों को यहाँ पर सुई से बांध लेना है। यहाँ पर मैंने सुई में सिलाई वाला धागा पिरो लिया है। यहाँ पर हमें दोनों धागों को इस तरह से बांध लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों को सुई से इस तरह से बांध लिया है। अभी यहाँ पर हमें एक सुई में ब्लैक मोती पिरो लेना है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से ब्लैक मोती कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर मैंने 26 इस तरह से ब्लैक मोती पिरो लिया है। यहाँ पर हमें दोनों धागों में बराबर ब्लैक मोती को पिरो लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों में बराबर ब्लैक मोती पिरो लिया। अभी एक सुई में इस तरह से ब्लैक मोती लेना है। इस तरह से पकड़ते हुए यहाँ पर हमें दोनों धागों को इस तरह से आहिस्ता से खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पिरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें एक सुई में दो इस तरह से ब्लैक मोती पिरो लेना है। इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पिरो लेना है। ये देखिए, यहाँ पर आहिस्ता से दोनों धागों को खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। ये देखिए इस तरह से। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पिरो लेना है।
यहाँ पर हमने दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लिया है। अभी हमें फिर से यहाँ पर तीन ब्लैक मोती लेना है। ये देखिए इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। इसी तरह से पकड़ना है ताकि हमारा धागा सुई में फंसे ना और इस तरह से दोनों धागों को आहिस्ता से खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। ये देखिए इस तरह से फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लेना है। और हमने दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लिया। अभी हमें चार ब्लैक मोती लेना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से आहिस्ता से खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागे में पीला वाला मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें पांच ब्लैक मोती लेना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए पहले यहाँ पर हमने एक, फिर से दो, फिर से तीन, फिर से चार, फिर से यहाँ पर पांच इस तरह से ब्लैक मोती को पुरो लिया है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक एक मोती को इस तरह से बढ़ाया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें मोतियों को बराबर पुरोते जाना है। अभी यहाँ पर फिर से दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लेना है। और हमने दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लिया है। फिर से यहाँ पर हमें चार ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें इसी तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए यहाँ पर अभी हमें मोतियों को कम करते जाना है। जिस तरह से हमने ऊपर से इस तरह से कम किया है वैसे ही हमें चार, फिर तीन, फिर दो इस तरह से मोतियों को पुरोते जाना है। फिर से दोनों धागों में यहाँ पर हमें पीला वाला मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें तीन ब्लैक मोती लेना है, इसी तरह से पुरोते जाना है। ये देखिए फिर से दोनों धागों में यहाँ पर हमें पीला वाला मोती पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से फिर से यहाँ पर हमें दो ब्लैक मोती लेना है और इसी तरह से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से फिर से दोनों धागे में यहाँ पर हमें पीला वाला मोती पुरो लेना है।
यहाँ पर अभी हमें एक ब्लैक मोती लेना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारी डिज़ाइन बन जाएगी। यहाँ पर अभी हमें दोनों सुई को मिलाकर एक छोटा वाला गोल्ड मोती पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से एक ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें बड़ा वाला गोल्ड मोती पुरो लेना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों सुई को मिलाकर एक ब्लैक मोती पुरो लेना है। फिर से गोल्ड मोती, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमें मोती को पुरो लेना है और धागे को यहाँ पर अलग अलग कर लेना है। यहाँ पर अभी हमें एक ब्लैक मोती लेना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। दोनों धागों को खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लेना है। देखिए फिर से यहाँ पर हमें दो ब्लैक मोती लेना है। फिर से इसी तरह से पुरो लेना है। जैसे हमने ऊपर डिज़ाइन बनाया है इसी तरह से यहाँ पर भी ये डिज़ाइन बनाना है हमें। इसी तरह से दोनों धागों में यहाँ पर हमें पीला वाला मोती लेना है। यहाँ पर अभी हमें तीन ब्लैक मोती पुरो लेना है। इसी तरह से फिर से चार ब्लैक मोती, ये देखिए इस तरह से पुरोते जाना है। यहाँ पर अभी हमें पांच ब्लैक मोती लेना है। इसी तरह से आगे यहाँ पर हमें एक ही स्टेप को फॉलो करते हुए डिज़ाइन को बनाते जाना है। आपको देखने के बाद में समझ में आया होगा कि मैंने किस तरह से ये डिज़ाइन को बनाया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें बराबर मोतियों को पुरोते जाना है। आपको जितना लॉन्ग चाहिए आप यहाँ पर आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो।
ये देखिए यहाँ पर मैंने इतना ही एक साइड बना लिया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरी साइड भी बना लेना है। आपको जितना लॉन्ग चाहिए आप यहाँ पर आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो। अभी इसे हमें पेंडेंट को लगा लेना है। पहले से मैंने एक साइड पेंडेंट को लगा लिया है, दूसरी साइड को भी हमें यहाँ पर पेंडेंट को लगा लेना है। इस तरह से पकड़ लेना है, बीच में से इस तरह से पीछे की साइड यहाँ पर हमें पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर इस तरह से ऊपर की ओर खींचना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट अच्छे से फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर हमारा पेंडेंट लग चुका है। अभी हमें मोतियों को पेंडेंट की ओर लाना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा दोनों साइड पेंडेंट को लग चुका है। अभी हमें पीछे स्क्रू लगा लेना है। यहाँ पर हमें स्क्रू लेना है, पीछे इस तरह से सुई को बांध लेना है, स्क्रू को पुरो लेना है और सुई को निकाल देना है। यहाँ पर हमें स्क्रू के बराबर अच्छे से नॉट लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से दूसरी साइड भी स्क्रू को लगा लेना है। यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा धागा कट कर देना है। यहाँ पर हमने दोनों साइड स्क्रू को लगा लिया है। तो यहाँ पर हमारा आज का ये बहुत ही खूबसूरत लॉन्ग mangalsutra design तैयार है। आपको मेरी आज की ये मंगलसूत्र की डिज़ाइन कैसे लगी आप मुझे कमेंट करना, और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। आपको और भी mangalsutra design सीखना हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। मैंने बहुत से खूबसूरत मंगलसूत्र के डिज़ाइन शेयर किया हुआ है।